दोस्तों नमस्कार। आज हमारे पास एक cattle का केस है जिसमें लेफ़्ट साइड में अडर के आगे काफ़ी स्वेलिंग दिख रही है। इसको किस तरह से हमने डायग्नोस किया और किस तरह से इसे मैनेज किया, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि एक Cow है जो रिसेंटली पार्चुरेट की थी 20 दिन पहले, उसमें ऑनर का रिपोर्ट है कि लेफ़्ट साइड में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो गई है और उसका जो अडर है काफ़ी स्वेल्ड दिख रहा है। तो पहली बार ये देख के लगता है, जिस तरह से यहाँ आप स्वेलिंग देख रहे हैं कि जो जितने भी क्वार्टर हैं काफ़ी टेंस्ड हैं, स्वोलन है, इस तरह से लग रहा है कि ये फाइब्रोसिस होगा। लेकिन अगर आप लेफ़्ट साइड के अडर को ध्यान से देखेंगे तो ये फ्लक्चुएट कर रहा है। और एक और हिस्ट्री थी कि ये जो गाय है खड़े खड़े यूरिनेट नहीं करती है, जब ये बैठती है तो ही ये यूरिन पास कर पाती है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। फिर हमने इसे एग्जामिन किया और पाल्पेट करना शुरू किया और पाल्पेशन से ये क्लियर हुआ कि जो स्वोलन पार्ट है वो रिड्यूस होके बैक जा रहा था, यानी कि ये इंडिकेट कर रहा है कि ventral abdominal hernia यहाँ पे है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि ये hernia है, ये अडर का या क्वार्टर का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब hernia कौन सा है, क्या इसमें हर्निएट किया है, अगर आप ध्यान से यहाँ देखेंगे तो जो स्वोलन पार्ट है वो फ्लक्चुएट कर रहा है, इस तरह से लग रहा है जैसे उसके अंदर फ्लूइड भरा हो। तो अगर आप फ्लूइड थ्रिल फील कर रहे हैं या जब उसे आप पालपेट भी करते हैं तो भी फ्लूइड बम्प मिलता है। इसको आपको करने के लिए आप उसको अपने फिस्ट से या अपने हाथ से पालपेट कर सकते हैं और उसमें जब जर्क मारते हैं तो फ्लूइड फील महसूस होता है और फिर ये इंडिकेट करता है कि आखिर फ्लूइड आया कहाँ से होगा। यानी कि ये इंडिकेट कर रहा था कि ये यहाँ पे Urinary Bladder का हर्निएशन हुआ है। तो जब हम लोग कंफर्म हो गए कि ये हर्निएशन है और यहाँ पे दिख रहा है कि ये Urinary Bladder का हर्निएशन है, तो उसको फर्दर कंफर्म करने के लिए हमने उसे आ, उस एरिया को पहले स्वैब से क्लीन किया और फिर उसको प्रिक किया। और जैसे ही हमने प्रिक किया वहाँ से आप देख सकते हैं कि एटीन गॉज के निडल से प्रिक करने के बाद यूरिन वहाँ से ड्रिबल होके आने लगा। तो अगर यूरिन आ रहा है तो फर्दर ये कंफर्म कर रहा है कि इस गाय में ventral hernia जो है वो Urinary Bladder का है। अब आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो आपको वो फ्लूइड बम्प दिख रहा है। जब गाय यहाँ चल रही है ऐसे लग रहा है कि कोई बैग है जिसमें फ्लूइड भरा पड़ा है। तो कंफर्म हो गया कि इस गाय को Urinary Bladder की hernia है। तो इसको मैनेज क्या करना है, एक तो सर्जरी है जिसमें हर्नियोग्राफी करना पड़ेगा आपको, और सर्जरी के सिवाय दूसरा आप ये कर सकते हैं कि Urinary Bladder में अगर आप यूरिन को फ्लो बढ़ा दें, यानी कि यूरिन वहाँ से निकालने का रास्ता बना दें। कंटिन्यूअस अगर ब्लैडर से यूरिन निकलता रहेगा तो फिर वहाँ पे जो इनलार्जमेंट है ब्लैडर का वो कम हो जाएगा। उसके लिए हम लोगों ने इसमें फोली कैथेटर डाल दिया। उसको फोली कैथेटर डालेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि जैसे ही फोली कैथेटर डाल, डाला गया फिर भी ब्लैडर से यूरिन नहीं आ रहा है, क्योंकि आगे की तरफ ब्लैडर जा चुका था और वो बहुत टेंस था, उतनी लंबाई तक फोली कैथेटर पहुंच नहीं पा रहा था। फिर हम लोगों ने क्या किया कि यूरिन को वहाँ से निकालने के लिए सबसे पहले हमने काउ को कास्ट किया और कास्ट करके आपको उसको ज़मीन पे ड्रॉप करना पड़ेगा और उसके बाद यूरिन जो है वो फ्लो में आने लग जाता है। तो यहाँ भी देख सकते हैं। और फिर आप पुश करके ब्लैडर को धीरे-धीरे खाली करते हैं। लेकिन होता ये है कि काफ़ी दिनों से इस कंडीशन में है तो ब्लैडर के वॉल की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो प्रॉपर नहीं रहता है, तो धीरे-धीरे करके अब यूरिन आउटपुट आने लगेगा और ब्लैडर जो है वो अपने नॉर्मल शेप में आ जाएगा और फिर वहाँ से हर्निएशन वाला जो पार्ट है वो हेल हो सकता है। दूसरा एक आप एब्डोमेन को सपोर्ट लगा सकते हैं, इस तरह से आप उसको मैनेज कर सकते हैं। और आपको इसके साथ क्या करना है, तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ब्लैडर को हैंडल किया गया है और Recent पार्चुरेशन भी है तो इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको cystitis ना हो, वहाँ पे यूरिन रिटेन हो रहा है तो cystitis होने के चांसेस रहेंगे, आपको एंटीबायोसिस करना होगा। उसके लिए आप फ्लोरोक्विनोलोन यानी कि enrofloxacin once in a day for five days दे सकते हैं। साथ ही साथ आपको एंटी इन्फ्लामेटरी नेसेड्स भी इस्तेमाल करना चाहिए लगभग चार से पाँच दिन के लिए। और आप अमोनियम क्लोराइड का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे नौसादर कहते हैं। इसको 50 ग्राम वंस डेली आप उसके चुनी या छुकर में मिला करके देंगे तो cystitis होने की संभावना नहीं रहेगी। तो इस तरह से आप के पास अगर हर्निएशन ब्लैडर का कोई केस आता है तो उसे आप डायग्नोज भी कर सकते हैं और मेडिसिनली और आप कह सकते हैं कि सर्जिकल management आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप मैनेज भी कर सकते हैं। तो मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।